नमस्कार दोस्तों आपका बहुत-बहुत स्वागत है vampirehub.com की ओफिसील यूटूब चैनल पर और मैं हूँ आपका दोस्त अनुराग दोस्तों हम यहाँ पर रोजाना आपके लिए सबसे पहले सरकारी नौकरियों की जानकारी लेकर आते हैं तो अगर आपने हमारे चैनल सबस्क्राइब नहीं किया है तो अभी सबस्क्राइब कर लें और बेल घंटे को दबा दें दोस्तों आजम जिस वैकेंसी की बात कर रहे हैं वो निकली है आरासे सेंट्रल मुंबई के डिपार्टमेंट में हाल में ही आरासे सेंट्रल मुंबई ने 2196 के पद के लिए अधिसूशना प्रकासत की है तो आज हम इसी के बारे में चर्शा करेंगे डिटेल में मैं आपको बताऊँगा नहीं बलकि दिखाऊँगा कि आप इस फार्म के लिए कैसे अपलाई कर सकते हैं ओफिसियल वेपसाइट खोल के तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों यहाँ पर पद का नाम है आरासे सेंट्रल मुंबई एपरेंटिसिस अगर इंपार्टन डेट्स की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर बता दूँँ आपको यहाँ पर अप्लिकेशन विगिन डेट है एक नामबर 2017 को यह स्टार्ट हो चुका है लास्ट डेट टू अपलाई ऑनलाईन है तीस नामबर 2017 साम पांच बजी तक इसकी लास्ट डेट ऑफ पैमेंट है तीस नामबर 2017 यानि की सेम डे अगर अपली केशन फीस की बात करें तो यहाँ पर जेनरल ओबीसी कैंडिटेट्स के लिए अप्लिकेशन फीस सौर रुपर है यहाँ पर पैमेंट करना होगा आपको डेट कार्ड, प्रेडिट कार्ड, निट बैंकिंग या फिल इस चलान के माध्यम से अगर वैकेंसी डिटेल्स की बात करें तो यहाँ पर टोटल नंबर ओवैकेंसी दो हजार एक्सोच्यानवे है और एज लिमिट का रिफरेंस माना गया है एक नवंबर दो हजार सत्रा को यहाँ पर पद का नाम है अप्रेंटिसिस जेनरल के लिए 1180 पद है, OBC के लिए 513, SC के लिए 281, ST के लिए 230 यानि की टोटल पद है 2,196 अगर एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पर एज लिमिट है 15 से लिए 24 साल और इसकी eligibility मांगे गई है यानि की स्याक्षी की उबित है जो हम मांगे गई है वो है 10 वी पास साथी ITI Certificate in Related Trade चलिए दोस्तों अब हम बात कर लिते हैं Factory-wise Vacancy Details की तो दोस्तों अगर मैं Factory-wise Vacancy Details आपको बताने लग गया तो यहाँ पर कम से कम आदाई वेंटे से जाड़े का समय लग जाएगा तो दोस्तों मैं आपसे रिक्वेश्ट करूँगों कि आप हमारे Official Website यानि की VampireHub.com पे जाए और इस Vacancy से रिलेटेट सारे Factory-wise Vacancy Details पढ़के Official Notification को अच्छे से पढ़के ही Apply करें चलिए आप आगे बढ़ते हैं और आपको इसके कुछ important facts के बारे में और भी मैं बताता हूँ तो दोस्तों यहाँ पर चलिए मैं आपको बता दूँ अब कि आप इसकी Official Notification को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं देख सकते हैं दोस्तों आप स्क्रीन पर कि यहाँ पर लिखा हुगा है Download Notification अगर आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपका Notification डाउनलोड हो जाएगा जैसा कि आप देख रहे हैं आप इसे पढ़ सकते हैं अच्छे से उसके बाद ही apply करें इसके official website का link मैंने उसके नीचे दे दिया है और apply करने का चलिए प्रूसेजर आपको बता देता हूँ और इसको apply करने का है मतलब कि इस form के लिए Mumbai Central के लिए apply करने के लिए आपको जाना होगा registration के link में अगर आप पहली बार जा रहे हो तो यहां आपको click करना है और आपको इसकी official page खुल जाएगी यह देखिए आपको इसका official page खुल जाया है साथ ही आपको dietly ही आपको मैंने link दे दिया है registration form का आपको यहां पर अपने details को fill up करना है जैसे कि name, middle name, name, surname, father name, gender, community, physically, handicapped है या नहीं है सारे details को आपको भरके last में register पर click कर देना है और आपका form register हो जाएगा last में आपको payment कर देनी है दोस्तों मैं करके नहीं रिख लपाँगा क्योंकि मुझे यह form के लिए apply नहीं करना है दोस्तों मैंने video के description में सारे details दे दिया है तो आप वहाँ जाए click करें और हमारे website पे जाके इस form के apply करें अगर कोई भी doubt हो कोई परिशानी हो तो आप हमें comment करके पूछ सकते है या फिर अगर आपको syllabus शाहिए हो इस पेकेंशी से लिए के previous year questions शाहिए हो तो आप comment करके हमसे website मांग सकते हैं दोस्तों उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर दें अपने दोस्तों के साथ Facebook पे WhatsApp पे जरूर सेयर करें अगर आप में इसे 10 लोगों ने भी अगर सेयर कर दिया तो मैं सोचूँगा कि मेरा मेहनत सफल हो गया दोस्तों और जाते जाते हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले जैहिंद वंदे मातरम